Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Gents half sweater, full sweater, jacket, ladies sweater, cardigan, koti, girls sweater, girls top आदि में बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है। इसके अलावा आप इस पैटर्न को कैप में भी अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद स्टार्टिंग में हमने दो बेस रो बना के कंप्लीट कर लेनी। दो बेस रो कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रंट साइड से फर्स्ट बेस रो, पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से अपना बॉर्डर बना के कंप्लीट कर लेंगे। जब हमारा बॉर्डर कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद फ्रंट साइड से हमारी फर्स्ट बेस रो आएगी। तो देखिए फर्स्ट बेस रो पहला फंदा उतारेंगे और फ्रंट साइड से हमने फर्स्ट बेस रो सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेनी है। फ्रंट साइड से जो हमारी फर्स्ट बेस रो आएगी उसको हम सीधा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी फर्स्ट बेस रो कंप्लीट हो गई। अब रॉन्ग साइड से देखिए सेकंड बेस रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे। अब देखिए एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे, धागा अपनी साइड करेंगे। एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे, धागा पीछे करेंगे, चार फंदे सीधे, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी सेकंड बेस रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो। अब यहाँ पे देखिए बारह फंदों में हम पैटर्न डालेंगे और दो फंदे हमारे एक्स्ट्रा हैं। तो देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। अब नेक्स्ट हम तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे। अब नेक्स्ट देखिए ये जो नेक्स्ट फंदा है ये पीछे जाएगा और पीछे के दो फंदे आगे। तो आगे की साइड से हमने इन दो फंदों को ऐसे राइट नीडल में उठाना है और आगे वाला फंदा स्लिप करेंगे, इसको बैक साइड की तरफ से लेफ्ट नीडल में उठाएंगे इस तरीके से।
फिर देखिए जो राइट नीडल वाले फंदे हैं इनको लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। अब देखिए इन तीन फंदों को सीधा बुन लेंगे, एक दो तीन। अब इन तीन फंदों को हमने ट्विस्ट करके सीधा बुन दिया। अब नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे, आगे के दो फंदे पीछे और पीछे का एक फंदा आगे। तो बैक साइड की तरफ से तीसरे नंबर का फंदा राइट नीडल में उठाएंगे, आगे के दो फंदे स्लिप करेंगे, इनको आगे की साइड से लेफ्ट नीडल में उठाएंगे। इस तरीके से इन तीन फंदों को ट्विस्ट करेंगे। अब इन तीनों फंदों को हम एक एक करके सीधा बुनेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट हमारे तीन फंदे सीधे आ जाएंगे। ये देखिए ये तीन फंदे सीधे बुने। पहला फंदा छोड़ के इन्हीं बारह फंदों का प्रोसेस हमने आगे रिपीट करना है और लास्ट वाला फंदा सीधा बुन लेना है। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो। थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, नेक्स्ट हम दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो, दो फंदे सीधे। अब देखिए नेक्स्ट आगे का फंदा पीछे जाएगा, पीछे के दो फंदे आगे। तो देखिए पीछे के दो फंदे आगे की साइड से राइट नीडल में उठाएंगे, आगे वाला फंदा स्लिप करेंगे, बैक साइड से इसको लेफ्ट नीडल में उठाएंगे। फिर इन दो फंदों को ऐसे लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। अब देखिए इन तीन फंदों को सीधा बुन लेंगे, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे। अब देखिए नेक्स्ट दो फंदे भी सीधे आएंगे, ये दो फंदे भी सीधे आ गए। अब देखिए नेक्स्ट ये दो फंदे पीछे जाएंगे और पीछे का एक फंदा आगे। तो बैक साइड की तरफ से देखिए तीसरे नंबर का फंदा उठाएंगे राइट नीडल में, आगे के दो फंदे स्लिप करेंगे, इनको आगे की साइड से लेफ्ट नीडल में उठाएंगे, राइट नीडल वाला फंदा भी लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। अब इन तीनों फंदों को सीधा बुनेंगे।
फिर देखिए लास्ट के फंदे सीधे आ जाएंगे। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए फोर्थ रो। अब फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे करेंगे, एक दो तीन चार, चार फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे, एक फंदा सीधा। अब नेक्स्ट देखिए पीछे के दो फंदे आगे लाएंगे, आगे का एक फंदा पीछे। इस तरीके से हमने इन तीन फंदों को ट्विस्ट कर लेना है। फिर देखिए एक दो तीन, ये ट्विस्ट किए हुए तीनों फंदे हमने सीधे बुन दिए। अब नेक्स्ट देखिए एक दो तीन चार, ये चार फंदे सीधे बुने। अब नेक्स्ट फंदे ट्विस्ट होंगे। तीसरे नंबर का फंदा बैक साइड की तरफ से आगे आएगा, आगे के दो फंदे पीछे जाएंगे। अब इन तीनों फंदों को हम एक एक करके सीधा बुनेंगे, एक दो तीन, फिर लास्ट के फंदे सीधे। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सिक्स रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे आ जाएंगे, धागा पीछे करेंगे, छह फंदे सीधे आएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, छः फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की सेवन्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे, अब नेक्स्ट फंदे ट्विस्ट होंगे, पीछे के दो फंदे आगे आएंगे, आगे का फंदा पीछे जाएगा इस तरीके से। फिर इन तीनों फंदों को एक एक करके सीधा बुनेंगे, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे। अब नेक्स्ट देखिए छह फंदे सीधे आ जाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, छः फंदे सीधे। अब नेक्स्ट फंदे ट्विस्ट होंगे। तो तीसरे नंबर का फंदा बैक साइड की तरफ से आगे आएगा, आगे के दो फंदे पीछे। अब इन तीनों फंदों को सीधा बुनेंगे। एक, दो, तीन, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए एट्थ रो। पहला फंदा उतारेंगे, नेक्स्ट हमने दो फंदे उल्टे बुनने, धागा पीछे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, लास्ट वाला फंदा भी उल्टा। तो रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की एट्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से नाइन्थ रो। अब नाइन्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, अब आगे के दो फंदे पीछे जाएंगे, पीछे का एक फंदा आगे। तो बैक साइड की तरफ से तीसरे नंबर का फंदा आगे लाएंगे, आगे के दो फंदे आगे की साइड से लेफ्ट नीडल में उठाएंगे और पीछे ले जाएंगे। इस तरीके से इन फंदों को ट्विस्ट करेंगे। अब देखिए एक, दो, तीन, ये तीन फंदे सीधे। अब नेक्स्ट देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, छः फंदे सीधे बुने। अब देखिए नेक्स्ट आगे का फंदा पीछे, पीछे के दो फंदे आगे। तो आगे की साइड से पीछे के दो फंदे राइट नीडल में उठाएंगे, आगे का फंदा स्लिप करेंगे, बैक साइड की तरफ से लेफ्ट नीडल में उठाएंगे। इस तरीके से इन तीन फंदों को ट्विस्ट कर लेंगे और फिर एक एक करके सीधा बुनेंगे। लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की नाइन्थ रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से टेंथ रो। पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे करेंगे, छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, दो फंदे उल्टे बुन लेंगे।
धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। तो रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की टेंथ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए इलेवेंथ रो, पहला फंदा उतारेंगे, एक फंदा सीधा, नेक्स्ट फंदे ट्विस्ट होंगे, तीसरे नंबर का फंदा बैक साइड से आगे लाएंगे, आगे के दो फंदे पीछे ले जाएंगे। अब इन तीनों फंदों को एक एक करके सीधा बुनेंगे। फिर नेक्स्ट देखिए एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे। अब देखिए पीछे के दो फंदे आगे, आगे का एक फंदा पीछे, आगे की साइड से दो फंदे राइट नीडल में उठाएंगे, आगे का फंदा स्लिप करेंगे, बैक साइड से इसको लेफ्ट नीडल में। इस तरीके से इन तीनों फंदों को ट्विस्ट करेंगे, फिर एक एक करके सीधा बुन लेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट फंदा सीधा, लास्ट वाला फंदा भी सीधा। तो देखिए ये हमारी इलेवेंथ रो कंप्लीट हो गई। अब रॉन्ग साइड से देखिए ट्वेल्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, एक, दो, धागा अपनी साइड, एक, दो, दो फंदे उल्टे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे उल्टे आ जाएंगे, दो फंदे सीधे आ जाएंगे, लास्ट का फंदा उल्टा। फ्रंट साइड से थर्टीन रो, पहला फंदा उतारेंगे, दो फंदे सीधे, नेक्स्ट फंदे ट्विस्ट होंगे, तीसरे नंबर का फंदा बैक साइड की तरफ से आगे आएगा, आगे के दो फंदे पीछे। इस तरीके से इन तीनों फंदों को ट्विस्ट करेंगे, फिर एक एक करके सीधा बुन लेंगे। फिर नेक्स्ट देखिए एक, दो, दो फंदे सीधे, नेक्स्ट फंदे ट्विस्ट होंगे, आगे की साइड से पीछे के दो फंदे राइट नीडल में उठाएंगे, आगे का फंदा स्लिप करेंगे और बैक साइड की तरफ से इसको लेफ्ट नीडल में। इस तरीके से इन तीनों फंदों को ट्विस्ट कर लेंगे और एक एक करके सीधा बुनेंगे। फिर लास्ट के तीन फंदे सीधे। तो देखिए ये हमारी थर्टीन रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से फोर्टीन रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, लास्ट का फंदा उल्टा बुन लेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्टीन रो। अब फिफ्टीन रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे। अब नेक्स्ट देखिए तीसरे नंबर का फंदा आगे लाएंगे, आगे के दो फंदे पीछे। इस तरीके से इन तीनों फंदों को ट्विस्ट करेंगे और एक एक करके सीधा बुन लेंगे। फिर नेक्स्ट फंदे ट्विस्ट होंगे तो पीछे के दो फंदे आगे, आगे का एक फंदा पीछे ले जाएंगे। इस तरीके से इन तीन फंदों को ट्विस्ट करेंगे, फिर इनको एक एक करके सीधा बुन लेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट फंदे सीधे आ जाएंगे। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी फिफ्टीन रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से सिक्सटीन रो। पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे, दो, तीन, चार, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, लास्ट का फंदा उल्टा। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सिक्सटीन रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवनटीन रो। अब सेवनटीन रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। सेवनटीन रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। रॉन्ग साइड से जो एटीन रो आएगी उसको हम सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। इन्हीं सोलह सिलाइयों के पैटर्न को हमने बार-बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.